क्रिस्पी बना हुआ है ये। ये देखिए, इसको मैं तोड़ के ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से कितना सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी sabudana vada बनकर तैयार हो गया है।
मैं रश्मि श्रीवास्तव, Rashmi Kitchen में मैं आपका स्वागत करती हूँ। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सभी में शेयर भी कीजिए। यहाँ पर मैंने साबूदाना लिया हुआ है। साबूदाने को मैंने अच्छे से तीन चार पानी मैंने धो लिया है और उसके बाद एक कटोरी मैंने साबूदाना लिया था, तो एक कटोरी पानी डालकर उसको भिगो के मैंने तीन चार घंटे के लिए रख दिया था। अभी ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। यहाँ पर मैंने मूंगफली लिया हुआ है, इसको मैं ड्राई रोस्ट कर ले रही हूँ। ये देखिए अच्छे से मूंगफली अब भुन गया है। इसको मैं बाहर निकाल ली हूँ और ठंडा कर ली हूँ। इस तरह से इसके छिलके हटा ले रही हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने मूंगफली के छिलके हटा दिए। अब मैं इसको मिक्सी जार में डालकर और इसको दरदरा पीस ले रही हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने मूंगफली को दरदरा पीस लिया है। यहाँ पर मैंने चार हरी मिर्च और एक छोटा टुकड़ा अदरक का मैंने लिया हुआ है, इसको मैं ग्राइंड कर ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने दो उबले आलू लिए हुए हैं, इसको मैं ओवर कुक नहीं की हूँ। इस तरह से उबला हुआ आलू मैंने लिया और इसके छिलके मैं हटा दे रही हूँ। इस तरह से आलू को मैं छीलकर रफली मैश कर ले रही हूँ। अब मैं साबूदाने में आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, क्रश किया हुआ मूंगफली और क्रश किया हुआ अदरक और हरी मिर्च मैं इसमें डाल दे रही हूँ और स्वाद अनुसार सेंधा नमक मैंने इसमें डाल दिया। आधा नींबू का रस इसमें मैं डाल दे रही हूँ और अब जो मैंने आलू मैश किया था वो इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। इस तरह से ये मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती कट किया हुआ ये इसमें डाल दे रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। ये देखिए सारे अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इस मिक्सचर से मैं छोटे-छोटे बॉल्स बना ले रही हूँ इस तरह से और इसको प्रेस कर ले रही हूँ इस तरह से। ये देखिए टिकिया के जैसा मैं इसको बना ली हूँ। इसी तरह से मैं सारा बनाकर तैयार कर ले रही हूँ।
यहाँ पर मैंने कढ़ाई में Oil डालकर गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। Oil अब गर्म हो गया है। अब मैं इसमें अब जो मैंने बड़ा बनाया था साबूदाना का, ये इसमें डाल दे रही हूँ और इसको सेलो फ्राई कर ले रही हूँ। इस तरह से बड़े बनाने पर बहुत ही क्रिस्पी, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी रहता है और अंदर बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। ये देखिए मैंने सारे बड़े को Oil में डाल दिया है और दोनों साइड से इसको क्रिस्पी फ्राई कर ले रही हूँ। ये देखिए एक साइड अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। अब मैं इसको पलट कर दूसरे साइड भी इसी तरह से क्रिस्पी फ्राई कर ले रही हूँ। इस तरह से देखिए बड़े टूटेंगे भी नहीं और ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट बहुत ही परफेक्ट बड़ा बनकर तैयार होता है। इस तरह से आप बनाकर ट्राई करके देखिए। ये देखिए अब मैं इसको बाहर निकाल ले रही हूँ। ये देखिए कितना क्रिस्पी और टेस्टी sabudana vada बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ।
क्रिस्पी बना हुआ है ये। ये देखिए इसको मैं तोड़ के ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से कितना सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी sabudana vada बनकर तैयार हो गया है।